नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, लगातार आप सभी स्कूल आवंटन को लेकर के प्रश्न कर रहे हैं। जैसे कि मैंने आप सभी को परसों शाम को बताया था कि कल यानी कि विद्यालय आवंटन का लिस्ट हम सभी के बीच में हो सकता है, तो मैंने फिर से अभी-अभी DEO साहब से वार्ता की है और DEO साहब का कहना है कि इसका शेड्यूल जो है वो फिर से चेंज होगा, नया शेड्यूल हम सभी के बीच में होगा। विद्यालय आवंटन पर कार्य जो है वो चल रही है, लेकिन स्कूल अलॉटमेंट का जो आप बात कर रहे हैं वो अभी नहीं होगा। इस पर कार्य जो है वो प्रगति पर है। इसका लिस्ट अलग से आप सभी को दिखाई देगा। इसका शेड्यूल जो है वो चेंज हो गया है एक तरह से। के के पाठक जी ने शिक्षा विभाग छोड़ दिया, इधर शिक्षा विभाग में शिथिलता जो है वो आने लगी है। इस बात से आप सभी अवगत हैं। तो विद्यालय आवंटन का लिस्ट आज भी हम सभी के बीच में नहीं के बराबर आ सकता है, क्योंकि उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि विद्यालय आवंटन की जो शेड्यूल थी उसमें बदलाव किया जा रहा है। अब क्यों बदलाव किया जा रहा है इस पर तो हमारी चर्चा उनसे नहीं हुई, क्योंकि शाम का समय था। कल भी मैंने कॉल किया था और आज भी किया, तो स्वाभाविक है कि सुबह सुबह किसी से बात इतनी ज़्यादा नहीं हो पाती है। लेकिन इतना उन्होंने ज़रूर कह दिया कि विद्यालय आवंटन पर कार्य तो प्रगति पर है, लेकिन ये नहीं बता सकता कि आज लिस्ट आप सभी के सामने में आएगा। शेड्यूल की बात उन्होंने कह दी है कि शेड्यूल जो है वो एक तरह से चेंज हो गया है। शेड्यूल अब नया हम सभी के बीच में आएगा। ये शेड्यूल अब काम का नहीं है। 16, 17, 18, 19, 20 जो आप ये देख रहे हैं, इस प्रकार से उनका कहना था कि ये शेड्यूल अब नहीं रहेगा, नया शेड्यूल हम सभी के बीच में आ सकता है। और आप देख ही रहे हैं शिक्षा विभाग में अभी गहमा गहमी चल ही रही है। के के पाठक जी आ, आज शिक्षा विभाग लौटते, लेकिन उन्होंने इस बात को नहीं माना और अब नए अपर मुख्य सचिव का पोस्टिंग शिक्षा विभाग में होना है। देखिए कब तक क्या होता है। लेकिन ये खबर न्यूज 18 के हवाले से हम सभी के बीच में आ रही है कि के के पाठक जी अब शिक्षा विभाग को नहीं संभालेंगे। तो जैसे ही शिक्षा विभाग को के के पाठक जी नहीं संभालेंगे तो यहाँ पर शिथिलता तय है। अब क्या होगा रैंडमाइजेशन का, ये कहना बड़ी जल्दबाजी होगा। बस आप बने रहिए, जैसे ही कोई फिर से मुझे न्यूज प्राप्त होगा आप सभी को जल्द से जल्द देने की पूरी कोशिश करूंगा। आज वैसे मैं पूरी कोशिश करूंगा कि भोजपुर, नालंदा, शिवहर, शेखपुरा, लखीसराय, अरवल, जहानाबाद, बक्सर, मुंगेर, खगड़िया, जमुई एवं सहरसा, बांका, अररिया, औरंगाबाद, गोपालगंज, सीतामढ़ी, सुपौल एवं सिवान के DEO साहब से फिर से वार्ता करूं और शेड्यूल के बारे में जानूं कि आखिर शेड्यूल ये कब तक हम सभी के बीच में होगा और कब तक संभावना है कि विद्यालय का आवंटन हो जाएगा और हमारे साथी विद्यालय में योगदान करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बटन जरूर दबा लीजिए। जैसी वार्ता होगी आप सभी के बीच में मैं जरूर वीडियो लाऊंगा।